हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी गट्टे की सब्ज़ी। आज मैं गट्टे की सब्ज़ी आप लोगों को बनाकर दिखाऊंगी कुछ डिफरेंट तरीके से, जैसे मेरी माँ बनाती हैं। अभी छुट्टियां चल रही हैं तो हम लोग अपने गांव आए हैं नवमी पर, तो यहीं पर मैं यह रेसिपी को बना रही हूँ। यह रेसिपी मेरे सासू माँ को बहुत पसंद है, इसीलिए मैं आप लोगों के साथ इस रेसिपी को शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने बेसन एक कटोरी लिया है, स्वाद अनुसार नमक डालें, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर और धनिया पाउडर डालकर इसका डो लगाना है। तो यहाँ पर हम तेल डालेंगे। तेल डालने से बहुत ही अच्छे खस्ता गट्टे बनते हैं। इस तरह से मोन को हम बहुत ही अच्छे से मिला देंगे। अब इसका हमें डो लगाना है, तो डो हम ना इसका कड़क लगाएंगे ना ही सॉफ्ट लगाएंगे। तेल को हम अच्छे से मिला देंगे बेसन में, बहुत ही अच्छे से मोन इसका लग चुका है। तो अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए बहुत ही अच्छा डो लगाकर तैयार करेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है ये। इस तरह से आप लोग गट्टे की सब्ज़ी बनाइए। इस तरह का डो मैंने लगा लिया है। अब हम इसकी लोइयाँ तोड़ लेते हैं। तो हाथों में हम थोड़ा तेल लगाते हुए इस तरह से इसकी लोई तोड़ेंगे। छोटे बड़े साइज़ की जैसे भी आप बनाना चाहें उस तरह से आप इस तरह से इसकी लोइयाँ तोड़ लें। बहुत ही अच्छी लगती है रेसिपी खाने में। इस तरह से मैं इनको इस तरह से इस, इस इस तरह से इसकी डिज़ाइन देते हुए इसको मैं सारी बनाकर रेडी कर लेती हूँ। रोल जैसे बनाते ना उसी तरह से इसको हमें बनाकर तैयार करना है। मैं सारी बना लेती हूँ इसी तरह से। इस तरह से मैंने सारे बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो आइए चलते हैं गैस की साइड। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। तेल हमारा गर्म हो चुका है। तो हम इस तरह से गट्टों को हमें फ्राई करना है। तो लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इनको हम बहुत ही अच्छे से फ्राई करेंगे। आज मैं आप लोगों के साथ गांव का खाना और गांव का नाश्ता और गांव के कुछ नज़ारे दिखाने वाली हूं। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को पूरा देखें। इस तरह से गट्टों को हम अलट पलट तक बहुत ही अच्छे से फ्राई करेंगे। अब इनको हम निकाल लेते हैं। बहुत ही टेस्टी लगती है सब्ज़ी खाने में और बहुत ही जल्दी बन जाती है, बहुत ही कम सामान में। इस तरह से अब हम गट्टों को काटेंगे। इस तरह से इनको चाकू से काट लें। यह रेसिपी हमारी माँ अक्सर बनाती हैं, तो मैं आप लोगों के साथ इस रेसिपी को शेयर कर रही हूँ। बहुत ही टेस्टी लगती है यह गट्टे की सब्ज़ी खाने में। इस तरह से मैं सारे काट कर रेडी कर लेती हूँ। अब हमें इनकी सब्ज़ी बनानी है। तो चलिए अब हम गैस की साइड चलते हैं। तो मैंने वही कढ़ाई यूज की है जिसमें मैंने गट्टे फ्राई किए थे। तो यहाँ पर कटी हुई लहसुन डाल दें। लहसुन को हम थोड़ी सुनहरा होने देंगे। अब यहाँ पर एक हरी मिर्च डाल दी है मैंने। अब यहाँ पर कुछ साबुत मसाले भी डालेंगे। साबुत मसालों में दो लौंग लिए, काली मिर्च और यहाँ पर मैंने दालचीनी का टुकड़ा लिया है, तेज़पत्ता और जीरे लिए हैं। साबुत मसाले डालने से बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर आएगा।
अब हम ज़्यादा स्पाइसी खाना नहीं खाते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर मैं कम मिर्च मसाले का इस्तेमाल करूँगी। यहाँ पर मैंने कटी हुई प्याज डाल दी है। प्याज को भी मैंने काट लिया है, इसका पेस्ट वेस्ट नहीं बनाया था। अब हम मसाले घोल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर के मिर्ची पाउडर डाला है, आधी टीस्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून में यहाँ टू टीस्पून यहाँ पर मैं धनिया पाउडर डालूँगी, आधी टीस्पून मैंने यहाँ पर गरम मसाला डाला है। बहुत ही कम मसालों में आज हम इस सब्ज़ी को बनाकर तैयार करेंगे। अब प्याज हमारी बहुत ही अच्छे से सुनहरी सी हो चुकी है, तो हम यहाँ पर कटे हुए टमाटर डाल देते हैं। टमाटर को भी मैंने इसी तरह से काट लिया था, इनका पेस्ट नहीं बनाया है। बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही सिंपल विधि से मैं आप लोगों को इस सब्ज़ी को बनाकर दिखा रही हूँ। अब यहाँ पर हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने से टमाटर हैं बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं। देखिए दो मिनट में ये टमाटर बहुत ही जल्दी सॉफ्ट हो गए हैं। तो हम यहाँ पर मसाले का जो घोल बनाकर रखा है उसको डाल देते हैं। बहुत ही कम मसाले में बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। यहाँ पर मैं मिर्च मसाले का कम इस्तेमाल कर रही हूँ, क्योंकि मेरी जो सासू माँ हैं और ससुर जी हैं ना, उनके लिए मिर्च मसाला ज़्यादा पसंद नहीं है। तो मैं आप लोगों के साथ जैसी सब्ज़ी बनाकर दिखा रही हूँ, आप चाहो तो यहाँ पर थोड़ी स्पाइसी भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर कटे हुए गट्टे डाल दें। बहुत ही अच्छी सब्ज़ी लगती है खाने में। अब आप चाहो तो इस तरह से इस सब्ज़ी को निकाल सकते हैं, नहीं तो मैंने यहाँ पर यहाँ पर मैं डेढ़ गिलास पानी डालूँगी, क्योंकि सब्ज़ी यहाँ पर ग्रेवी वाली खाना पसंद करते हैं। तो मैं यहाँ पर डेढ़ गिलास पानी डाल दिया है। ग्रेवी बहुत ही अच्छी लगती है सब्ज़ी में, और जो गट्टे हैं ना वो बहुत ही अच्छे से पक जाएंगे। इनमें थोड़ी बहुत कसर हो गई, वो बहुत ही अच्छे से पक जाएंगे। लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इसको सब्ज़ी को मैं पका रही हूँ। देखिए गट्टे हमारे बहुत ही अच्छे सॉफ्ट हो चुके हैं। अब इसको हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, नहीं तो ये गट्टे हैं घुट जाती हैं। अब हम प्लेट में निकाल लिए सब्जी को। हरी धनिया डालकर सब्जी को सर्व करें। रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और BEL icon को ऑन करें। आइए अब हम बनाते हैं नाश्ता। जो मैंने यहाँ पर नाश्ता आप लोगों को, जो मैंने नाश्ता आज बनाया है, मैं आप लोगों के साथ वो भी शेयर कर रही हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने मशरूम ली है और एक शिमला मिर्च ली है। मशरूम और शिमला मिर्च को हम ग्रेट करेंगे। अब हम शिमला मिर्च को भी ग्रेट कर लेते हैं। बहुत ही हेल्दी नाश्ता लगता है। यहाँ पर मैंने एक कप सूजी ली है और यहाँ पर मैंने स्वाद अनुसार नमक डाला है। अब सूजी का घोल बनाएंगे तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर घोल तैयार करें। अब यहाँ पर मैंने सूजी को रेस्ट के लिए छोड़ दिया है। तो अब हम स्टफिंग बनाते हैं। तो एक चम्मच जीरा, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, और यहाँ पर मशरूम को डालकर हम दो मिनट के लिए पकाएंगे। इसी के साथ हम कटी हुई शिमला मिर्च भी डाल देते हैं। इसको दो मिनट तक पका पका लेंगे। अब हम इसको निकाल कर साइड में रखते हैं। तो यहाँ पर देखिए सूजी हमारी बहुत अच्छे से फूल चुकी है। तो यहाँ पर मैंने इनो डाला है। अब हम इस तरह से कड़छी में भर के इसका इस तरह से जैसे पराठा बनाते हैं उसी तरह से बनाएंगे। स्टफिंग को इसमें भरेंगे, ऊपर से फिलिंग भरकर इसको हम अलट पलट फ्राई करेंगे। लो हमारा नाश्ता बनकर तैयार है। देखिए हमारे गांव के कुछ नज़ारे, बहुत ही अच्छा नज़ारा है, यह देखने में बहुत ही अच्छा लगता है। आज हम लोग अपने गांव पर घूम रहे हैं तो मैंने वीडियो शूट की है तो आप लोगों को दिखा रही हूँ। आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे लाइक करें, कमेंट करें और मेरी वीडियो को शेयर करें ज़रूर। देखिए यहाँ का सूर्यास्त का नज़ारा बहुत ही सुंदर लगता है देखने में। आप लोगों को मेरी वीडियो, मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बहुत ही अच्छा नज़ारा है यहाँ का। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। Thank you.